कांग्रेस नेता रहूल गांधी ने रविवार को कहा कि केंद्र सरकार ने अगनीवीर योजना जाबा सेनीकों का अपमान करने के लिए बनाई है अगनीवीरों की शहादत को मानने से भाश्पा इंकार कर देती है और इसके बाद उनके परिवारों को ना तो पेंशन मिलती है ना ही कोई अनिलाब मिलता है राहुल ने इस पोस्ट के साथ सियाची में ड्यूटी पर जान गवाने वाले अगनीवीर गावते अक्षेल अक्ष्मन की तस्विर भी शेयर की भारती सेना ने राहुल के इस पोस्ट पर तो कोई टिपणी नहीं की लेकिन एक्स पर इस पोस्ट में जानकरी दी कि अगनीवीर अक्षेल अक्ष्मन के परिवार को एक करोड उपे से ज़्यादा की मदद दी जाएगी सेना ने लिखा कि सोशल मीडिया पर कोई गलत मेसेज लिखे जा रहे हैं इसलिए यहां साफ करना जरूरी है कि म्रतक सेनी के परिवार को नियमों के मताबिक उप्यक्त आर्थिक साहिता दी जाती है अगनी विर्कवते अक्षेल लक्ष्मन का पार्थिव शरीर आज उनके आवास पर लाया जाएगा अक्षे के पिता लक्ष्मन कवाति ने बताया अक्षे पढ़ने में बहुत होश्या था उसने विकाउम की पढ़ाई की थी और आर्मी में भरती होना चाहता था 20 तारिक को उससे आखरी बार मेरी बात चीथ हुई थी तब उसने मेरी और अपनी मा की तबीद के बारे में पूछा था उसने कहा था कि मेरा सब कुछ ठीक है भाज़पा के आईटी सेल प्रमुक अमित मालवी ने रहुल गांदी के बयान को बक्वास और गेल जिम्मेदाराना बताया है इसी के साथ बने रहे है राज़द्रमा टीवी के साथ दर देवाद